बच्चों यस और नो, आवाज आ रही सबको? हाँ ठीक है, बहुत अच्छे। अब देखो मैंने क्या बताया आपको कि अगर आपका ऑर्डर, सुनो हाँ, अगर आपके रिएक्शन का ऑर्डर, देखो बहुत सारे क्वेश्चन आपके सॉल्व हो जाएँगे, ठीक है ना। देखो आपका रिएक्शन, देखो यहाँ पे मैं कोई डेरिवेशन वगैरह नहीं लिख रहा, अगर आपको डेरिवेशन चाहिए तो मैं आपको पिक भेज दूँगा, ठीक है ना, आप बस मैसेज करो। अगर आपका जो ऑर्डर है which is not equal to one हो, तो ऐसे रिएक्शनों के लिए अगर आपसे कोई पूछे रेट लॉ कैसे निकालेंगे, तो आप बोलोगे सर इंटीग्रेटेड रेट लॉ पूछे, इंटीग्रेटेड रेट लॉ, तो आप बोलोगे sir which is equal to क्या आ जाएगा, इंटीग्रेटेड रेट लॉ का एक्सप्रेशन क्या पढ़ाया था मैंने, इंटीग्रेटेड रेट लॉ का एक्सप्रेशन आप बोलोगे sir one upon one upon A N minus one minus one upon A naught initial concentration, ये रिमेनिंग कॉन्सेंट्रेशन, ये initial, N minus one which is equal to क्या आ जाएगा बच्चों, N minus one K T हो जाएगा। ये वाला एक्सप्रेशन सबको याद हो जाएगा, ये वाला एक्सप्रेशन याद सबको। आगे देखो ये वाला एक्सप्रेशन आप याद करने की कोशिश करो। अभी मैंने स्टोकोमेट्री की कोई बात नहीं की, देखो अभी स्टोकोमेट्री की मैंने बात नहीं की, वो करेंगे हम आगे। देखो दूसरी बात, अगर बच्चों मान लो sir N is equal to one है तो क्या करेंगे सर, अगर रेट आपका ऑर्डर एक है तो बच्चों अब याद रखना, अब मैं आपको डेरिवेशन भी बता देता हूँ, ठीक है ना। इसका डेरिवेशन थोड़ा आसान है तो आपको याद भी हो जाएगा, इसका डेरिवेशन आसान है, याद भी हो जाएगा, तो मैं बता देता हूँ। चलो मान लो ये रिएक्शन है ए गिव्स बी, और मान लो इस रिएक्शन का, ये बड़ा हो गया ना, मान लो इस रिएक्शन का जो ऑर्डर है ना बच्चों वो एक है, तो इसके लिए आप रेट कैसे लिखेंगे, तो बोलेंगे sir minus D A by, देखो माइनस डी ए बाय क्या, minus D A by D T is equal to क्या आ जाएगा बच्चों, के कॉन्सेंट्रेशन ऑफ क्या आ जाएगा, A raise to the power कितना आ जाएगा, एन कितना है हमारा एक है। बोलो भाई क्लियर है सबको यहाँ तक की बातें? ऑर्डर अभी एक लेके चल रहे हैं ना हम, सही है ना, बोलो यस और नो। बच्चों मैसेज करके बताओ यहाँ तक की बातें क्लियर है, यहाँ तक की बातें क्लियर है। अब आप क्या करोगे सर जी, देखो सर इंटीग्रेशन करते समय ना क्या करना है पता है, जो सेम टर्म है ना डी ए ए, इनको एक तरफ लाओ तो आपके पास इक्वेशन बन जाएँगी sir ji, minus D A by A is equal to आ जाएगा सर के, और डी टी उधर की तरफ ले जाओ तो के डी टी, सही है ना, क्या आ जाएगा के डी टी। चलो समझ में आए यहाँ तक, सेकंड स्टेप सबको क्लियर है, मैसेज करो हाँ या ना बच्चों, सेकंड स्टेप सबको क्लियर है, मैसेज करो हाँ या ना। बस हमने इधर का उधर, उधर का इधर कर दिया। अब इसका इंटीग्रेशन करो, और याद रखना इंटीग्रेशन करते समय आपको लिमिट लगाना है। यहाँ पे लिख देता हूं मैं, इंटीग्रेशन करते समय आपको इंटीग्रेशन करना है, इंटीग्रेशन, और साथ साथ हमें यूज करना है लिमिट, हमें यूज करना है लिमिट। अब लिमिट कहां से कहां यूज करेंगे तो आपको अच्छे से पता है सर। सर देखो लिमिट में बता देता हूँ, सबसे पहले तो इंटीग्रेशन लगाओ, माइनस, ये माइनस बाहर निकल के यहाँ से ले गया हमें, minus integration of D A by A, ठीक है ना, Is equal to, देखना अच्छे से, is equal to integration of K D T, K constant है, के को आप बाहर लेके आ जाओ, देखो के डी टी बाहर ले जाता हूँ के और अंदर ले जाता हूँ डी टी, ठीक है ना बच्चों। अब देखो लिमिट कहाँ से कहाँ लगाए सर, तो इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन आपका था सर ए नॉट, बाद में कितना बचा ए बचा, सर इनिशियल टाइम था जीरो, बाद में कितना बचा बच्चों टी बचा। अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे, मैं सॉल्व करके बता भी सकता हूँ लेकिन I don't think कि कोई रिक्वायरमेंट है, ठीक है ना। जब मैं इसको सॉल्व करूंगा ना बच्चों, सॉल्व कैसे करेंगे तो कोई देखो कोई जरूरत नहीं सॉल्व वगैरह आप मतलब ज्यादा इसमें जाने की, मैं आपको एक इक्वेशन बताता हूँ, उसको आप सिंपल याद रख लो। जब इसको सॉल्व करेंगे ना तो आपका आंसर आ जाएगा एल एन ऑफ, देखो सुनना, L N of A naught minus L N of A is equal to बच्चों आपका आ जाएगा which is equal to K T. ये इक्वेशन आपको याद रखना है फॉर फर्स्ट ऑर्डर। इस इक्वेशन को एक बार देख लो, L N of A naught minus L N of A is equal to K T. It is the, देखो नीट के एग्जाम में या कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आपको कोई डेरिवेशन नहीं पूछेगा, मैं, मैं शो अप करूंगा, टाइम पास करूंगा, इससे अच्छा आप सीधे इक्वेशन एक बार देख लो, हो जाएगा आपको याद। जैसे जैसे बहुत बार मैं लेके चलूंगा तो आपको याद भी हो जाएगा बच्चों। ये हमें, ये हमने इंटीग्रेशन करने के बाद आपको आ जाएगा L N of A naught minus L N A is equal to K T. अब मुझे बताओ क्या आप इसको ऐसे लिख सकते हो, L N of A naught by, sorry, L N of A naught by A is equal to K T. बच्चों बताओ हाँ या ना, ऐसे लिख सकता हूँ, बताओ जल्दी से हाँ या ना, मैसेज करके बताओ क्या आप सबको ये दो फॉर्म क्लियर है, समझ में आए। L N of A naught minus L N A is equal to K T and N L of A naught by A is equal to K T. चलो बहुत अच्छी बात है। अब सुनो अच्छे से बच्चों, अब अच्छे से सुनो, बहुत ज्यादा अच्छे से सुनो क्या बता रहा हूँ। अभी हमने पढ़ा कि सर जो देखो अभी मैं दोनों की दोनों लिखता हूँ, जो इंटीग्रेटेड रेट लॉ है ना सर, वो दो तरह से हम पढ़ेंगे। मैं जनरल लिख रहा हूँ, एक एक को डिटेल में पढ़ भी सकते हैं, लेकिन रिक्वायरमेंट अभी फिलहाल नहीं है, ठीक है ना। सर एन की ऑर्डर आपकी एक के बराबर नहीं भी हो सकती है और ऑर्डर आपकी एक के बराबर हो भी सकती है। तो अगर ऑर्डर एक के बराबर है सर तो कौन सा फॉर्म यूज करेंगे सर, तो L N of A naught पहले आएगा minus L N of A is equal to K T. उस या फिर इसी को हम लिख सकते हैं कैसे, इसी को हम लिख सकते हैं बच्चों L N of A naught by A is equal to बोलो भाई के टी। और बच्चों अगर एल एन आपको हटाना है तो आप इसको किससे रिप्लेस करो पता है, आप बताओ, मैंने एक बार बताया भी तो नहीं बताया तो सुनो, एल एन को हम लिख सकते हैं two point three naught three log, इस तरह से हम एल एन को लिख सकते हैं बच्चों। तो हम कर देंगे यहाँ पे, हम इसको कर देंगे two point three naught three log A naught by A is equal to K T. बच्चों क्लियर है सबको ये तीन फॉर्म। फर्स्ट, अ, देखो फर्स्ट ऑर्डर के लिए रेट लॉ इक्वेशन अगर पूछा आपसे तो इन तीनों में से कोई भी एक याद कर लो, इसको याद कर लो, बाकी सब तो हो जाएंगे। बताओ क्लियरली मैसेज करके, क्या फर्स्ट ऑर्डर के लिए आपको इंटीग्रेटेड रेट लॉ का इक्वेशन याद होगा? मैसेज करो हाँ या ना। First order, first order reaction के लिए इंटीग्रेटेड रेट लॉ का आपको याद होगा या इक्वेशन, जल्दी बताओ।
हाँ या ना? क्लियरली बता दो मुझे। अब यहाँ पे आओ, और नॉट इक्वल टू में क्या पढ़ाया था मैंने? One upon, one upon A raise to N minus one minus one upon A naught raise to N minus one is equal to क्या था बच्चों? N minus one K T था। ये दो याद रख लो, सारी कहानी काइनेटिक्स की आपकी पूरी क्लियर हो जाएँगी। अब देखो, अब आपसे कोई क्वेश्चन पूछे, what is the, what is the integrated rate law, integrated rate law for zero order reaction, for zero order reaction. तो बोलो जीरो आपका एन एक के बराबर है या नहीं, जल्दी बताओ। तो जीरो यानी कि which is not equal to, बोलो n is equal to zero, that is not equal to one, समझे या नहीं समझे? ये कौन सा केस है आपका? That is not equal to one. तो आपका फॉर्मूला यूज करो, क्या फॉर्मूला था? One upon A raise to N minus one minus one upon A naught raise to, बच्चों बच्चों A naught raise to N minus one is equal to N minus one K T. बोलो भाई एन की वैल्यू कितनी है आपकी, जल्दी बताओ। जीरो ऑर्डर के लिए एन की वैल्यू कितनी होगी? जीरो होगी। तो जीरो ऑर्डर के लिए बच्चों अब एन की वैल्यू आप जीरो पुट करो तो कितना आंसर आ जाएगा? One minus A raise to minus one, यहाँ पे जीरो ऐड किया तो क्या आ जाएगा? Minus one minus one upon A naught raise to, बोलो भाई माइनस वन, ठीक है ना, इधर भी minus one is equal to minus one K T. बच्चों क्लियर है सबको? हाँ या ना? जल्दी बताओ, यहाँ तक की बातें क्लियर है? यहाँ तक की बातें क्लियर है? बताओ जल्दी से, जीरो ऑर्डर के लिए यहाँ तक की बातें क्लियर है? मैसेज करके बताओ, हाँ या ना, सब मैसेज करके बताओ, यहाँ तक सबको क्लियर हो गया? ओके, अब आपको पता है ये इनवर्स को हम कैसे लिख सकते हैं? सीधा ऊपर ले जाओ भाई, इसको हम लिख सकते ए माइनस, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको भी हम लिख सकते ए नॉट, ऊपर ले जाओ, A minus A naught, A minus A naught is equal to minus K T. ये वाला इक्वेशन सबको याद हो जाएगा, is equal to minus K T. This is integrated rate law equation for zero order reaction. बच्चों याद हो गया सबको? जल्दी बताओ, A minus A naught is equal to A minus A naught is equal to minus K T. जल्दी बताओ, याद मत करो, आपको कौन बोल रहा है याद करो। देखो अब इसको देखो, हमने सीधा इसको याद करो, one upon A raise to N minus one minus one upon A naught raise to N minus one is equal to N minus one K T. अब देखो यहाँ पे एन की वैल्यू कितने ऐड करो आप, देखो पहले जीरो ऐड की, तो बच्चों जीरो ऐड करने के बाद आपके पास क्या इक्वेशन आ गई, तो आपने बोला sir A minus A naught is equal to क्या था, माइनस के टी था सर। तो सर हम ए को ऐसे लिख सकते हैं ना sir, A is equal to minus उधर जाने के बाद plus, so A naught minus K T, ये इधर आ जाएगा प्लस हो जाएगा। ये वाला इक्वेशन आपको याद रखना है, जीरो ऑर्डर का इक्वेशन या तो सीधा याद रखो integrated rate law equation, zero order का इंटीग्रेटेड रेट लॉ सीधा याद रखो या यहाँ से निकाल के याद रखो। बच्चों क्लियर है? मैसेज करो जल्दी से। जीरो ऑर्डर के लिए आप सबको इंटीग्रेटेड रेट लॉ इक्वेशन याद हो गया, मैसेज करो हाँ या ना।
वेरी गुड, वेरी गुड। आप सेकंड ऑर्डर की बात कर लेते हैं, सेकंड ऑर्डर की बात कर लेते बच्चों। सेकंड ऑर्डर के लिए आप क्या करोगे जल्दी बताओ। सर एन की वैल्यू दो रख दो, सर एन की वैल्यू आप दो रख सकते हैं, ठीक है ना। तो एन की वैल्यू दो रखो तो क्या आ जाएगा, one upon two minus one कितना, वन, up minus sir two minus one कितना, तो ए नॉट बोले तो वन आ जाएगा ऊपर, और टू माइनस वन कितना, one, so K T. Now this is your, this is your integrated rate law for, बच्चों बताओ, this is your integrated rate law for second order reaction. Clear है सबको? बोलो यस और नो, बताओ जल्दी बच्चों, क्लियर है यस और नो? वेरी गुड, अच्छे से क्लियर है या नहीं जल्दी बताओ। इसलिए जनरल फार्मूला इंपॉर्टेंट है। अगर आपको जनरल फार्मूला आ गया तो समझो सब आ गया, अगर आपको जनरल फार्मूला आ गया तो सब आ गया। आप मुझे बताओ n is equal to one, अगर ऑर्डर आपकी फर्स्ट हो, n is equal to one हो, तो बोलो इसके लिए क्या लिखेंगे? तो इसके लिए सर आपने बताया था, इसके लिए वो वाला फार्मूला नहीं यूज करेंगे, इसके लिए क्या आएगा जल्दी बताओ। L N A minus L N A naught is equal to क्या आ जाएगा जल्दी बताओ। ये तो नहीं, सॉरी उल्टा लिख दिया ना, इसको याद रखो अच्छे से। L N A naught minus L N A is equal to क्या आ जाएगा बच्चों, इज इक्वल टू आ जाएगा के टी, इज इक्वल टू आ जाएगा के टी। इसको और अच्छे से लिख सकते, L N A naught minus A is equal to आ जाएगा सर के टी। और अच्छे से लिख सकते हैं सर, इसको ही लिख सकते हैं हम two point three naught three log of A naught by A is equal to बोलो भाई के टी। जल्दी बताओ n is equal to one के लिए आ जाएगा। अब आप बताओ n is equal to twenty, अगर ऑर्डर आपकी रिएक्शन की दो सौ छप्पन हुई, मान लो दो सौ छप्पन ऑर्डर है, तो आप बोलोगे sir one upon A raise to two fifty six minus one minus one upon A raise to two fifty six A naught raise to two fifty six minus one is equal to two fifty six minus one K T. समझे इसको सॉल्व करना, समझ में आया सबको? बोलो जल्दी, किसी भी ऑर्डर के लिए आप इंटीग्रेटेड रेट लॉ लिख सकते हैं। बोलो बच्चों क्लियर है सबको? आप किसी भी ऑर्डर के लिए इंटीग्रेटेड रेट लॉ लिख सकते हैं। और आपसे कोई, मान लो यहाँ पे दस ऑर्डर की रिएक्शन है, टेंथ ऑर्डर की रिएक्शन है, और उन्होंने पूछा इस रिएक्शन में मान लो कोई कॉन्सेंट्रेशन गिवन है और उन्होंने पूछा क्या टाइम होगा, या टाइम और कॉन्सेंट्रेशन के लिए रिलेशन पूछा है, तो आप सीधे क्या लिखो सबसे पहले, मान लो सेकंड ऑर्डर की रिएक्शन है, मान लो सेकंड ऑर्डर रिएक्शन के, सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है, यानी कि एन की वैल्यू आपकी दो है, तो इसके लिए आपको पूछा है कॉन्सेंट्रेशन और टाइम का रिलेशन बताओ, तो भाई आपको पता है one upon A raise to N minus one minus one upon A naught raise to N minus one is equal to N minus one K T. दो डालो, आपका आंसर ये आ जाएगा के टी। समझे? जल्दी बताओ। तो यहाँ से आप टाइम और कॉन्सेंट्रेशन में कुछ भी रिलेशन निकाल सकते हैं, कुछ भी दे सकता है कुछ भी निकालने को। बच्चों आप बताओ सबको, integrated rate law for zero order, first order, second order, third order, nth order, समझ में आया?
मैसेज करके बताओ। आप सबको इंटीग्रेटेड रेट लॉ निकालना आ गया, इंटीग्रेटेड रेट लॉ इक्वेशन निकालते आ जाएगा अभी बच्चों, एकदम अच्छे से बताओ, इंटीग्रेटेड रेट लॉ इक्वेशन सबको निकालते आ जाएगा, हाँ या ना? सबको समझ में आया ना? किसी को कोई दिक्कत अभी तक? मैं एक बार लिख ही देता हूं, एग्जाम से पहले आप इस टेबल को याद, इसको याद भी कर लेना तो भी चलेगा। जीरो ऑर्डर के लिए क्या क्या है? ओके ओके, देखो क्या होता है पता है क्या आपको, मान लो कोई एग्जाम्पल है, मान लो मैं ले लेता हूँ ए गिव्स बी, ये मेरे पास एग्जाम्पल है, ठीक है ना। और मैंने पूछा, मैंने पूछा इसकी इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन मान लो 10 थी, देखो हाँ इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन इसकी 10 थी, अरे ए नॉट इसका 10 था, समझे, अभी इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन इसकी 10 थी। और मैंने पूछा, अ, 10 मिनट बाद, बोले तो टाइम मान लो पहले टाइम 0 था, और मैंने पूछा 10 मिनट बाद, यानी कि दूसरा टाइम कितना हो गया अपना, दूसरा टाइम 10 हो गया, पहला टाइम 0 था, पहले 0 टाइम था, बाद में 10 हो गया। मैंने बोला 10 मिनट बाद, मैंने बोला बच्चों 10 मिनट बाद इसकी कॉन्सेंट्रेशन कितनी बचेगी, रिमेनिंग कॉन्सेंट्रेशन पूछा है उन्होंने, यानी कि ए पूछा है, ए पूछा है, सुनना अच्छे से, सुनना अच्छे से, उन्होंने ए पूछा है, टाइम से ए पूछा है कितना बचेगा, और उन्होंने के गिवन है आपको, मान लो के की वैल्यू आपकी 2 गिवन है, ठीक है ना। और उन्होंने पूछा इस रिएक्शन, अब यहाँ पे के के यूनिट देंगे वो, अब के का यूनिट में ले लेता हूँ सेकंड इनवर्स, बच्चों सेकंड इनवर्स है तो बोलो भाई ये कौन से ऑर्डर की रिएक्शन है, जल्दी बताओ, सेकंड इनवर्स है तो कौन से ऑर्डर की रिएक्शन है, मैसेज करके बता दो, थोड़ा दिमाग लगाओ आप। अगर रेट कांस्टेंट की यूनिट सेकंड इनवर्स है तो ये आपकी कौन से ऑर्डर की रिएक्शन है। आपको मैंने अच्छे से यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट बताया था, और ये भी बताया था कि जब यूनिट ऑफ रेट कांस्टेंट कैसे निकालेंगे, अरे कैसे निकालेंगे sir, moles raise to N minus one, litre raise to one minus N, second inverse. Sir अगर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन हो ना, सर अगर फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन हो ना फर्स्ट, तो आपका आंसर आ जाएगा सेकंड इनवर्स। यानी कि इस रिएक्शन की ऑर्डर कौन सी है जल्दी बताओ, इस रिएक्शन की ऑर्डर कौन सी है, फर्स्ट ऑर्डर है, समझे या नहीं समझे बताओ जल्दी से। अरे बच्चों समझ में आ रहा है ना, कितने सारी चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई है, तो आपको यूनिट देख के भी पता होना चाहिए। हाँ अब ओके, अच्छे से समझ में आया। तो आप बोलो कौन सा लॉ यूज करेंगे आप, तो आप बोलोगे सर ये यूज करो, कौन सा, 2.303 log of A naught by A is equal to क्या, A naught by A is equal to K T, ये वाला इक्वेशन यूज करो सर। सर हमें टाइम देखो, टाइम कितना है 10 मिनट है, यहाँ पे टाइम आपको पता है 10 मिनट है, ठीक है ना, क्योंकि चेंज निकाला तो 10 ही आएगा, आप देख लो यार, जीरो माइनस जीरो और 10 का चेंज 10 ही आएगा। उसके बाद ए नॉट क्या है आपका, तो ए नॉट आपका 10 है, ठीक है ना बच्चों, और के आपका कितना है?
दो है। तो आप क्या निकाल सकते हैं? आप रिमेनिंग कॉन्सेंट्रेशन निकाल सकते हैं। मतलब अभी तो प्रॉब्लम ले नहीं मैंने, लेकिन आपको अभी समझ में आया कि किसी भी रिएक्शन के लिए बच्चों सुनना, ये two A gives B, two A gives B, ये एक रिएक्शन है आपकी, और मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है। इसके लिए आपका के गिवन है, टी गिवन है और इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन गिवन है, और उन्होंने पूछा है आपको, उन्होंने पूछा है आपको रिमेनिंग कॉन्सेंट्रेशन। तो आप बताओ कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे हम इसके लिए, कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे जल्दी बताओ। सर इसके लिए हम यूज करेंगे one upon A minus one upon A naught is equal to K T, क्योंकि सर ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है। तो आपको पता है बच्चों, आपको ए नॉट पता है, आपको, आपको ए निकालना है, आपको के पता है, आपको टी पता है। बच्चों समझे आप, समझ में आए मैं इतने समय से क्या बताना चाहता था, जल्दी बताओ। इंटीग्रेटेड रेट लॉ हम किसी पे भी, किस रिएक्शन पे कौन सा, समझो किस ऑर्डर के रिएक्शन पे कौन सा इंटीग्रेटेड रेट लॉ अप्लाई करना है, कौन सा फॉर्मूला अप्लाई करना है, ये बताने की मैं कोशिश कर रहा था। चलो I hope अभी सबको अच्छे से क्लियर है। मैसेज करो हाँ या ना। अब बताओ हाँ या ना, अब सबको क्लियर है? बताओ बच्चों एकदम अच्छे से। हम्म। सबको बहुत अच्छे से क्लियर है। देखो बाकी का जो रिमेनिंग पार्ट है वो हम कल कंटिन्यू करेंगे, ठीक है ना? या कर लूं कंटिन्यू अभी, आप बताओ, थोड़ा बहुत कर लूं कंटिन्यू या कल करेंगे, आप बताओ, अगर आपकी इच्छा होगी तो, अगर आपकी इच्छा होगी तो ठीक है, कल ही करेंगे, थोड़ा सा ज्यादा बड़ा पार्ट है।